घरेलू उत्पादन में गिरावट आने तथा बाजार भाव ऊंचा एवं तेज रहने से देश में उड़द का आयात नियमित रूप से जारी है और आगे भी बरकरार रहेगा। खरीफकालीन फसल कमजोर रही थी और खासकर अगस्त के भयंकर सूखे से इसे काफी क्षति हुई थी। रबी सीजन में पहले इसका बिजाई क्षेत्र काफी पिछड़ रहा था, लेकिन बाद में यह सामान्य स्तर पर पहुंच गया। रबी सीजन में उड़द का उत्पादन मुख्यतः दक्षिणी राज्यों में होता है। प्राप्त आंकड़ों के अनुसार चालू वित्त वर्ष के शुरुआती 10 महीनों में यानी अप्रैल 2023 से जनवरी 2024 के दौरान देश में 5.05 लाख टन उड़द का आयात किया गया, जो वित्त वर्ष 2022 से 23 के इन्हीं महीनों के आयात 4.47 लाख टन से ज्यादा, लेकिन 2021 से 22 की समान अवधि के आयात 5.09 लाख टन से कुछ कम रहा। उड़द का आयात अप्रैल 2023 में 25,000 टन, मई में 32,000 टन, जून में इकतालीस हजार टन, जुलाई में चौंतीस हजार टन, अगस्त में उनचास हजार टन, सितंबर में साठ हजार टन, अक्टूबर में इक्यासी हजार टन तथा नवंबर में अस्सी हजार टन दर्ज किया गया, जबकि दिसंबर 2023 में पचास हजार टन तथा जनवरी 2024 में चौवन हजार टन होने का अनुमान है। वित्त वर्ष 2022 से 23 की संपूर्ण अवधि अप्रैल से मार्च के दौरान देश में कुल मिलाकर करीब पाँच दशमलव दो पाँच लाख टन उड़द का आयात हुआ था, जबकि इसकी मात्रा 2021 से 22 में करीब 6.12 लाख टन, 2020 से 21 में 3.45 लाख टन तथा 2019 से 20 में 3.12 लाख टन रही थी। तुवर की भांति सरकार ने उड़द के भी शुल्क मुक्त आयात की अनुमति दे रखी है। भारत में इस महत्वपूर्ण दलहन का आयात मुख्यतः म्यांमार से होता है। देश में उड़द का उत्पादन घरेलू मांग एवं खपत से कम होता है, इसलिए इसके आयात की आवश्यकता बनी रहती है। रबीकालीन उड़द की नई फसल की कटाई तैयारी अगले महीने से शुरू होने की संभावना है। Bureau report, market times TV.